Hello, welcome to Studybulletin. आज हम लोग गूगल ट्रेंड्स के बारे में देखने वाले हैं और सीखेंगे कि गूगल ट्रेंड्स को यूज़ करके कैसे अपने वेबसाइट पे social media traffic ला सकते हैं। ये वीडियो उन यूट्यूबर्स और वेबसाइट ओनर्स के लिए है जिनका मैक्सिमम ट्रैफिक सोशल मीडिया से आता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये गूगल ट्रेंड्स खुला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दो सिनारियोज दिखाऊंगा। पहला सिनारियो जहाँ पे आप एक पर्टिकुलर टाइम चूज़ कर सकते हो जब आपको अपना यूट्यूब वीडियो और वेबसाइट का पोस्ट Facebook और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे शेयर करना चाहिए। और सेकंड सिनारियो उनके लिए है जिनका कोई ई कॉमर्स स्टोर है या फिर वो अपने प्रोडक्ट्स ऑनलाइन सेंड करते हैं किसी दूसरे मीडियम के थ्रू। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक टर्म है यू वॉच फ्री। जैसे कि ये एक टर्म है यू वॉच फ्री, एक बहुत ही फेमस वेबसाइट है, मूवी स्ट्रीमिंग वेबसाइट है जो कि पायरेटेड मूवीज़ स्ट्रीम करता है। तो यहाँ पे जो फ़िल्टर है सेट किया हुआ है, ये कंट्री वाइज फ़िल्टर है। यहाँ पे आप इंडिया चूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद डेज़, ये सर्च रिजल्ट दिखाएगा कि कितने लास्ट सेवन डेज़ में यूज़र का जो सर्च पैटर्न है यू वॉच फ्री के लिए वो कैसा है। ये ऑल कैटेगरीज, ये वेब सर्च, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो इमेज सर्च है, न्यूज़ सर्च है, गूगल शॉपिंग है, यूट्यूब सर्च है। तो हम यहाँ पे वेब सर्च करेंगे। तो ये, ये, ये जो आप ग्राफ देख रहे हो, ये ग्राफ में क्या इन्फॉर्मेशन है ये अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये 100 मतलब ये टॉप, ये पीक है। मतलब अगर कोई ग्राफ 100 पे जा रहा है, लाइन जा रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग सर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हो ये जो टाइम फ्रेम है जनवरी 11 से लेके जनवरी 18 तक का, 8:30 पी एम तक का ये डेटा है, ये जो कि 7 दिन का है। तो यहाँ पे हम लोग ये चीज़ दे नोटिस करना कि जैसे ही इसका पीक है, ठीक है, आप जैसे देख सकते हो पीक, ये पीक है और ये शैलो पॉइंट है, ठीक है, ये पीक पॉइंट है और ये बॉटम पॉइंट है, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हो कि रात की 12:30 मतलब रात के 12:30 बजे लोग सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं यू वॉच फ्री। मतलब अगर उनको कोई मूवी देखना है यू वॉच फ्री पे, तो मोस्टली यूज़र कब सर्च करते हैं, वो रात के टाइम पे करते हैं। बिकॉज जैसे कि आप देख सकते हो ये पीक है, ये जो जनवरी 11 का पीक है, ये 11:30 आप जैसे देख सकते हो 11:30 पी एम का है, मतलब रात के 11:30 बजे। फिर जो सेकंड पीक है वो 1:30 ए एम है, ठीक है, तो मतलब, अ, 12:30 ए एम है।
मतलब रात के साढ़े बारह बजे। जो थर्ड पीक है वो भी रात के एक वन थर्टी, फिर फोर्थ पीक है वो भी रात के साढ़े बारह बजे, ठीक है। ऐसे क्या करके आप देखोगे तो इसका जो पीक है, मतलब जो जब उस टाइम पे जब लोग सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं वो टाइम कौन सा है, वो टाइम रात का टाइम है। रात का टाइम मतलब मिडनाइट, मतलब 11:30 से 1:30 या 2:30 ए एम तक का। और जैसे ही टाइम क्रॉस करता है तो पीक आवर्स नीचे जा रहा है, मतलब आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे 7:30, 8:30 ए एम, मतलब सुबह मॉर्निंग के साढ़े आठ बजे सबसे कम लोग ये यू वॉच फ्री का टर्म सर्च करते हैं। मतलब सुबह साढ़े आठ बजे बहुत सब कम सारे लोग हैं, कम लोग हैं जो मूवीज़ देखना पसंद करते हैं, ठीक है। जैसे ही आप देख सकते हो वापस एक पीक है 1:30, 2:30 ए एम है। तो इससे हमको ये समझ में आता है कि रात के टाइम पे जो 11:30 A M, sorry, 11:30 P M और 1:30 ए एम, मतलब रात के साढ़े ग्यारह बजे से सुबह के डेढ़ बजे तक 1:30 ए एम तक, जो ये टाइम पीक आवर्स होता है जहाँ पे लोगों को मूवीज़ देखना पसंद है। अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल जहाँ पे आप कोई मूवी या कोई भी कंटेंट रिलीज़ कर रहे हो जो कि एंटरटेनमेंट से रिलेटेड है, तो आपको ये विंडो कैश करना होगा 11:30 A M, sorry, 11:30 P M से 1:30 ए एम का। बिकॉज जैसे कि आप ग्राफ देख सकते हो कि रात के साढ़े ग्यारह से डेढ़ बजे तक के बीच में सबसे ज़्यादा लोग, सबसे ज़्यादा लोग सर्च करते हैं ये टर्म यू वॉच फ्री, जो कि मूवी वॉचिंग वेबसाइट है। दैट मीन्स इससे हम लोग ये इन्फर कर सकते हैं कि रात की साढ़े ग्यारह से डेढ़ बजे तक के बीच में लोग सबसे ज़्यादा मूवीज़ और एंटरटेनमेंट के कंटेंट्स देखना पसंद करते हैं। तो अगर आप कोई वेबसाइट ओनर हो या आप कोई यूट्यूबर हो या फिर कोई भी कंटेंट क्रिएटर हो जो एंटरटेनमेंट से रिलेटेड कंटेंट पब्लिश करते हो, तो आपको ये टाइम फ्रेम या ये विंडो आपको कैच करना पड़ेगा, तभी आपके वेबसाइट पे या यूट्यूब पे या दूसरे प्लेटफॉर्म पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे, ठीक है। उसके बाद ये एक हमारा सेकेंड टर्म है बाय, ठीक है। आप जैसे कि देख सकते हो ये टर्म यूज़ करने का एक लॉजिक था कि ये पता करना था कि लोग ये टर्म जो बाय है, ठीक है, ये कब सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं, ठीक है। बाय टर्म डालने का मतलब ये है, अगर सपोज़ करो मेरा कोई ई कॉमर्स स्टोर है और मेरे को पता करना है कि लोग सबसे ज़्यादा ख़रीदारी कब करते हैं, सबसे ज़्यादा शॉपिंग कब करते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कब करते हैं, तो वो टाइम फ्रेम, तो वो टाइम विंडो मेरे को डिसाइड करना था, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो बाय अगर आप ये टर्म डालते हो तो आप जैसे देखो सब ये पहला पीक आ रहा है जो कि रात के 12 से डेढ़ बजे के बीच में है, ठीक है। ये जो पहला पीक आ रहा है, ठीक है, रात के साढ़े बारह से डेढ़ बजे के बीच में आप ये देख सकते हो पीक आ रहा है। बट अगर आप ये नोटिस करो जो कांस्टेंट आ रहा है, ठीक है, जो आप देख सकते हो 75, अगर आपको टारगेट करना है, अगर आपको रात को टारगेट नहीं करना, आपको दिन को टारगेट करना है, ठीक है, तो आप ये टाइम फ्रेम देखो 9:30 ए एम से लेके Two thirty M, seven thirty M, ठीक है। ये ये जो टाइमिंग है ये पीक आवर्स है, मतलब ये क्या होता है, जो ऑफिस गोइंग लोग हैं वो उनका लंच ब्रेक रहता है इस टाइम, तो उस टाइम ये लोग सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं, दिन के टाइम पे लोग सर्च करते हैं अगर उनको कुछ ख़रीदारी करना है तो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये सेकंड पीक है, ये नाइन थर्टी ए एम से लेके आप जैसे देखो नाइन थर्टी ए एम से लेके सेवन थर्टी पी एम, फिर एट थर्टी में डिप हो गया। तो मतलब ये जो टाइम है ये ऑफिस गोइंग टाइम है, जहाँ पे लोग ऑफिस गए होते हैं, उनका लंच ब्रेक होता है, ट्रैवलिंग टाइम होता है। तो इससे ये पता चलता है कि हाँ लोग सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं। आप अगर ये भी एक नोटिस करो, रात के बारह से डेढ़ बजे के बीच में लोग सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं, फिर धीरे धीरे कम लोग सर्च कर रहे हैं। सुबह के टाइम पे सिक्स थर्टी ए एम सबसे कम, यहाँ पे ये शैलो पॉइंट, बॉटम पॉइंट है जहाँ पे कोई भी ऑलमोस्ट बहुत कम लोग सर्च करते हैं। फिर आप देखो ये पीक गया nine thirty A M, eight thirty से नाइन थर्टी ए एम ऐसा टाइम होता है जहाँ पे लोग अपने बसेस में ट्रैवल कर रहे होते हैं, बसेस में, कार्स में और लोकल ट्रांसपोर्ट में ट्रैवल कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे फिर से पीक पे जाता है। तो मतलब आप ये भी एक टाइम फ्रेम कैच कर सकते हो जहाँ जब लोग ट्रैवल कर रहे हो, अपने ऑफिस के लिए जा रहे हो, तो लोग सर्च कर रहे होते हैं कुछ ख़रीदना है या नहीं ख़रीदना है। फिर आप देख सकते हो रात के साढ़े बारह बजे, रात का टाइम जो दो से चार घंटे का टाइम। सिमिलरली आप फिर से देखो यहाँ पे एक और ये शाल बॉटम पॉइंट आ गया फाइव थर्टी एम, फिर वापस से पीक पॉइंट गया नाइन थर्टी एम। मतलब इससे हमको ये पता चल रहा है कि लोग क्या जब ट्रैवलिंग के टाइम पे लोग ज़्यादा सर्च करते हैं, मतलब अगर कोई ट्रैवल कर रहा है, कोई ट्रेन से जा रहा है, कोई मेट्रो से जा रहा है, ठीक है, तो इस टाइम जब लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं, कम्यूट कर रहे होते हैं अपने घर से ऑफिस की तरफ, तो उस टाइम लोग सर्च कर रहे होते हैं अगर उनको कुछ ख़रीदना है। तो अगर आपका कोई ई कॉमर्स स्टोर है तो आप ये टाइम कैच कर सकते हो, ये विंडो जो गैप है आप इसको कैच कर सकते हो जहाँ पे आपको अपना प्रमो प्रमोट करना चाहिए प्रोडक्ट, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके प्रोडक्ट्स को देख पाएंगे और अगर उनका मन होगा तो वो ख़रीदेंगे भी। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये नाइन थर्टी ए एम का जो टाइम है ये बहुत ही क्रूशियल है अगर किसी का ई कॉमर्स शॉप है तो, बिकॉज ये nine thirty A M travelling time होता है जहाँ पे सारे लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं, ठीक है। ये अपना हो गया सेकंड कीवर्ड। ये थर्ड कीवर्ड ये है हैंडमेड गिफ्ट्स। तो अगर किसी के हैंडमेड गिफ्ट शॉप है, ठीक है, ये सिनेरियो देखने का ये मतलब है अगर सपोज करो एक कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे डील कर रहे हैं, ठीक है, सपोज करो हैंडमेड गिफ्ट्स, तो मेरे को पता करना है कि राउंड द ईयर लोग कौन कौन से टाइम पे हैंडमेड गिफ्ट्स खरीदते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो इनका पीक आवर्स, पीक टाइम क्या है, यहाँ पे जो टाइम है, जो टाइम फ्रेम लिया हुआ है दो साल का है, ठीक है, two thousand nineteen two thousand twenty one है ना, अप्रॉक्स दो साल का टाइमिंग है, ठीक है। तो बेसिकली ये डालने का पर्पस ये था कि मेरे को ये देखना था कि लोग कौन से ईयर ईयर के टाइम पे सबसे ज़्यादा हैंडमेड गिफ्ट खरीदते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो पहला पीक है दिसंबर टू जैन, मतलब क्रिसमस के टाइम पे और न्यू ईयर के टाइम पे लोग सबसे ज़्यादा हैंडमेड गिफ्ट्स खरीदते हैं। फिर आप देख लो फरवरी नाइन टू फिफ्टींथ, मतलब जो वैलेंटाइन डे का पीरियड होता है उस टाइम लोग सबसे ज़्यादा हैंडमेड गिफ्ट खरीदते हैं। वापस आप देखो पीक, पीक गया April twenty six to May two. अगर आप ये डेटा नोटिस करो तो इस टाइम पे बहुत सारे लोगों का बर्थडे आता है, ठीक है। उसके बाद सेकंड पीक आ गया June to June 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 fourteen to twenty, यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का हॉलीडेज़ होता है, समर हॉलीडेज़ होता है। वापस आप इस पीक पे जाओगे जुलाई ट्वेंटी सिक्स अगस्त, अगेन यहाँ पे बहुत सारे लोगों का बर्थडे आता है। वापस से अगर आप देखो अगस्त thirty to September five teachers day आता है। सिमिलरली अगर आप देखो फिर ये जो पीक आवर्स हैं, जो पीक टाइम्स है सितंबर टू अक्टूबर, ये फुल ऑफ फेस्टिवल्स होता है इंडिया में। तो अगर आपका कोई ई कॉमर्स शॉप है जहाँ पे आप hand gift handmade gifts sell करते हो तो ये पर्टिकुलर टाइम होता है, ये जो ईयर के चार पाँच टाइम होते हैं वहाँ पे उस टाइम पे सबसे ज़्यादा हैंडमेड गिफ्ट सोल्ड आउट होते हैं। तो आप इस तरह गूगल ट्रेंड्स के डेटा को यूज़ कर सकते हो अपने वेबसाइट पे। social media traffic ज़्यादा सेंड करना है, अगर आप सेंड आपको चाहिए कि आपके यूट्यूब पे या वेबसाइट पे सोशल मीडिया का Traffic ज़्यादा से ज़्यादा आए, तो इस तरह आप गूगल ट्रेंड्स के डेटा को यूज़ कर सकते हो अपने वेबसाइट पे ज़्यादा से ज़्यादा social media traffic सेंड करने को, ठीक है। आपको बस पीक पॉइंट कैच करना है और आपको मेक श्योर करना है कि आप उस पीक पॉइंट पे, उस पीक विंडो पे जब जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग सर्च कर रहे हैं आपके पर्टिकुलर टर्म को, उस टाइम आपको अपने प्रोडक्ट्स को शेयर करना है, ठीक है। सेम अगर आपके आप आप कोई कंटेंट क्रिएटर जहाँ पे आप एंटरटेनमेंट से रिलेटेड कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हो, आप प्रमोट कर रहे हो, तो आपको एक विंडो फ्रेम होगा, एक टाइम फ्रेम होगा जहाँ पे आपको अपना शेयर करना होगा ज़्यादा से ज़्यादा। उस टाइम क्या होता है, लोग सबसे ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हैं। तो इस तरह आप गूगल ट्रेंड्स को डेटा गूगल ट्रेंड्स के डेटा को यूज़ करके आप अपने वेबसाइट पे या यूट्यूब पे या अपने ई कॉमर्स स्टोर पे, या अगर आप कोई ऑनलाइन बिजनेस या कोई ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, ठीक है, तो आप इस तरह गूगल ट्रेंड्स के डेटा को यूज़ करके आप अपने वेबसाइट पर Traffic भेज सकते हो और लीड जनरेट कर सकते हो। अगर आपको इस टॉपिक पर कोई भी इशू होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना, I will try to resolve it as soon as possible, ठीक है। Thank you and please watch again.